नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप metherworld के अपने pending withdrawal को आसानी से ले सकते हैं, कैसे आप अपने ई बैंक के withdrawal को आसानी ले से ले सकते हैं, क्या करना होगा आपको withdrawal लगाने के बाद में, ये आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस पूरे वीडियो में बताने जा रहा हूं दोस्तों। तो दोस्तों मैंने सबसे ऊपर आपको एक ईमेल आईडी दे रखी है मीथर कंपनी की, invoice at the rate payment dot metherworld dot com. दोस्तों इसको याद से लिख ले आप और इस पर आपको मेल करना है कंपनी को, चाहे आपने ई बैंक का withdrawal लगाया है या metherworld का mcoin का withdrawal लगाया है दोस्तों। तो सबसे पहले आपको मेल में योर यूज़र नेम कि आपने कौन सी आईडी से withdrawal लगाया है ई बैंक का या कॉइन्स का, तो उसका यूज़र नेम आपको डालना है। उसके बाद में जो सेकंड स्टेप है उसमें आपको योर mcoin एड्रेस, आपका जो mcoin एड्रेस है, जिस एड्रेस पर आपने withdrawal लगाया था वो किसी भी एक्सचेंज का डिपॉजिट एड्रेस हो सकता है, चाहे एल बैंक का हो, कॉइन स्टोर का हो, बिट फोरेक्स का हो, ट्रेड बिट का हो, अर्थ बिट का हो या मेटामास्क वॉलेट का हो, कोई सा भी एड्रेस हो mcoin का डिपॉजिट, उसको आपको यहाँ पर पेस्ट करना है। इसके बाद में mcoin withdrawal अमाउंट, यानी आपने कितने mcoin का withdrawal लगाया है तो उसको यहाँ पर डालना है। इसके बाद में जो चौथा पॉइंट है उसमें आपको लिखना है डेट एंड टाइम, यानी आपने किस तारीख को कितने बजे mcoin का withdrawal लगाया है ये भी आपको मेंशन करना है। इसके बाद में आपको एक्सचेंज नेम, यानी आपने मीथर की आईडी से कौन से एक्सचेंज पर अपना withdrawal लिया है, ये सब आप ईमेल आईडी में डालकर फिल करके आपको invoice at the rate payment dot metherworld dot com पर आपको मेल कर देना है अपनी रजिस्टर ईमेल आईडी से। ध्यान रहे दोस्तों, आपको ये मेल अपनी रजिस्टर ईमेल आईडी से करनी होगी जो आपकी मीथर में रजिस्टर है। तो दोस्तों अगर इतना करने के बाद आपका जो withdrawal है वो 24 आवर्स से 48 आवर में रिलीज हो, हो जाएगा। दोस्तों इस प्रकार से आप अपने mcoin का withdrawal ले सकते हैं। दोस्तों उसी प्रकार से आप ई बैंक से अगर कोई withdrawal लगाते हैं तो उसमें भी आपको ये सब डालना होगा। जैसे मान लो आपने ई बैंक से कोई withdrawal लगाया तो उसमें यूज़र नेम डालना पड़ेगा, आपको mcoin का एड्रेस डालना पड़ेगा, विड्रॉ अमाउंट डालना पड़ेगा, डेट और टाइम डालनी पड़ेगी और किस जगह आपने विड्रॉ लगाया उसका आपको मेंशन करना होगा और आपको मेल आईडी पर मेल करना होगा दोस्तों। तो दोस्तों ये पूरा प्रोसेस रहा आपको pending withdrawal लेने का।
इतना सब कुछ करके अगर आप कंपनी को मेल करते हैं तो जो आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी और आपका जो pending withdrawal है वो आसानी से आपके दिए हुए डिपॉजिट एड्रेस पर पहुंच जाएगा। ध्यान रहे दोस्तों, बिना ईमेल कंफर्मेशन के आपका withdrawal कंप्लीट नहीं होगा। जैसे ही आप withdrawal लगाते हैं तो आपके लिए मेल करना कंपलसरी हो जाता है, क्योंकि बाई सिक्योरिटी है, क्योंकि ये मेल आपको करना ही होगा withdrawal लगाने के तुरंत बाद। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और इससे आप अपना withdrawal आसानी से ले सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सभी mether की न्यूज़ आपको मिलती।